नो जाने कितनी अनकही बाते साथ ले जाएंगे, लोग जूट कहते हैं कि खाली हाथ आये थे और खाली हाथ जाएंगे, रोने से इनसान कमजोर होता है, ये गलत बात है, बलकि रोर रोकर टूटा हुआ इनसान ही आखिर में सबसे मजबूत बनता है, कितने खुस नसीब हैं वो लोग जिनके अपने आज भी उनके अपने हैं। रिष्टा गहरा हो या नो हो लेकिन विश्वास गहरा होना चाहिए। पच्तावा अतीत नहीं बदल सकता और चिंता भविस्य नहीं समार सकती। इसलिए वर्तमान का आनंद लेना ही जीवन का सच्चा सुक होता है। अप आज के समय में अगर किसी से ज्यादा उमीद रखोगे तो दिल भी उतना ही ज्यादा दुखेगा। गलत वो नहीं जिन्होंने हमें धोखा दिया। गलत तो हम हैं, हमने उन्हें मोका दिया। जिंदगी में कभी इतना भी बीजी नहीं होना चाहिए कि अपने ही रूठ जा बचा के रखना अपने रिष्टों को दुनिया से मैंने देखा है खुबसूरत रिष्टों को नजर लगते हुए। जिंदगी में एक ऐसा हमसफर चुनिये जो आपकी बातों से पहले आपकी खामोसी को समझ जाए। बुधिमान लोग कभी बात बात पर क्रोधित नहीं हो साथ देने वाला इनसान कभी हालात नहीं देखता और हालात देखने वाला इनसान कभी साथ नहीं देता जो समझे भी और समझाए भी इस दुनिया में उस रिष्टे से प्यारा और कोई रिष्टा नहीं होता। भावनाओं में बहकर किसी को अपनी कम जोरियां बता देना स सबसे बरी मुर्कता होती है, कभी किसी को उसके बीते कल से मत परखना, क्यूंकि लोग सीखते हैं, बदलते हैं और आगे बर जाते हैं, जो कुछ भी तुमसे छीना जा सकता है, समझ लेना कि वो तुम्हारा है ही नहीं, जिन्दगी में कुछ दर्द ऐसे होते हैं, जो जीने और कुछ फर्ज ऐसे होते हैं, जो मरने भी नहीं देते, दिल के रिष्टे भी अजीव होते हैं, सबसे ज्यादा वहीर होते हैं, जो सच्चे दिल से रिष्टे निभाते हैं, लोग आपकी कदर तभी करेंगे जब आप उन्हें उन्हीं की तरह इगनोर करना सीख जाओगे खुद ही लरनी परती है जिंदगी की लराई क्यूंकि यहां लोग साथ कम और ग्यान ज्यादा देते हैं जो मजा अपनी पहचान बनाने में है वो किसी की परचाई बनने में कहां पैसों से मिली खुसी कुछ समय के लिए रहती है लेकिन अपनों से मिली खुसी जीवन भर साथ रहती है ना हम मीठे हैं और ना ही हम बनने की कोशिस करते हैं हम तो वो सच हैं जो सब को करवे लगते हैं एक वक्त है जो वक्त पर ही बदलता है, लेकिन इनसान किसी भी वक्त बदल सकता है, बुरे वक्त में अपनों के ताने, दोस्तों के बहाने और गम भरे गाने रोज सुनने परते हैं, परिवार और समाज दोनों ही बरवाद होने लगते हैं, जब समझदार मौन और ना समझ ब पहारना बना लेना मुर्खता होता है। इनसान सिर्फ उसी के लिए रोता है जिसे वो अपनी जिन्दगी में खास जगह देता है। पर दो जो आपके पास है उस पर नहीं जो दूसरों के पास है। बुराई बरी हो या छोटी हमेशा विनास का कारण बनती है क्यूंकि नाव में छेद छोटा हो या बरा नाव को डुबाने का कारण होता है। आप वापस नहीं जा सकते हैं और शुरुवात को नहीं बदल सकत लेकिन आप जहां हैं वहीं से शुरू कर सकते हैं और अंत को अवस्य बदल सकते हैं। दूसरों को दुख दे कर अगर तुम खुस हो तो समझ लेना वो खुसी ज्यादा दिन तक नहीं रहेगी। मित्र वही है जो भीर में खोने न दे और लक्षे वही है जो रात को सोने न दे जो लोग बुरे वक्त में भी आपके साथ खरे रहते हैं उनसे ज्यादा सगा आपका और कोई नहीं हो सकता जो आपके पास है उसका सुक्र मनाओ क्योंकि किसी किसी के पास खाने के लिए रोटी तक नहीं होती, जिन्दगी में दो चीजे अचानक आती हैं, एक मौत और दूसरा बुरा वक्त, सब कुछ करो लेकिन किसी की बुराई मत करो, क्योंकि बुराई आपको भी बुरा बना देती है, बिना मतलब के यहां कोई किसी का इज़त नहीं करता, लेकिन खुद को इतना का बिखरता है, बस हार जाता है, कभी खुद से, कभी किस्मत से, और कभी अपनों से, जो इनसान खुद को काबू कर सकता है, वो जिन्दगी में कुछ भी कर सकता है, खत्रा दुस्मनों से नहीं, बलकि आसपास के लोगों से होता है, क्योंकि नाव बाहर के पानी से नहीं, अ अंदर के छेद से डूपता है। बीता हुआ कल तुम्हारे दिमाग में हैं और आने वाला कल तुम्हारे हाथ में है। बहुत दूर तक जाना परता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नजदीक कौन है अगर बुरा करने का विचार आए तो कलपर टालो और अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो गिरगीट खत्रा देखकर रंग बदलता है और इनसान मौका देखकर विश्वास जितना बरी बात है और विश्वास बनाए रखना बहुत बरी बात है गुस्से में कभी गलत मत बोलो क्योंकि मूड तो सही हो जाता है पर बोली हुई बातें कभी वापस नहीं आती जो सच में तुम्हारी परवाह करता है वो बिना बोले तुम्हारी सारी बातें समझ जाता है ज्यादा बात करने वाले कुछ नहीं कर पाते और कुछ करके दिखाने वाले ज्यादा बात नहीं करते बाते नहीं काम बरे करो क्योंकि लोगों को दिखाई कम और सुनाई ज्यादा देता है जिन्दगी की रेस में जो लोग आपको दवर कर नहीं हरा पाते वही लोग आपको गिराकर हराने की कोशिस करते हैं अजीब सब्द है सोरी अगर इनसान कहे तो जगरा खतम और अगर डॉक्टर कहे तो इनसान खतम कैसे इनसान हैं हम दुख आता है तो अटक जाते हैं और सुख आता है तो भटक जाते हैं उनके साथ रहो जिनकी तबियत खराब हो लेकिन उनके साथ कभी मत रहो जिनकी नियत खराब हो इनसान खुद की गलती पर अच्छा वकील बन जाता है और दूसरों की गलती पर सिधा जज बन जाता है जिन्दगी में इतना संगर्स तो कर लेना चाहिए कि अपने बच्चों का आत्म विश्वास बरहने के लिए दूसरों का उदाहरन नो लेना परे पीठ हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि साबासी हो या धोखा दोनों पीठ पीछे ही मिलते हैं हर रोता हुआ लमहा मुस्कुराएगा सब्र रख ऐ दोस्त अपना वक्त भी आएगा आधी जिंदगी गुजारदी हमने परते परते और सिखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना तुम्हारे दिल की चुभन भी कम होगी किसी के पाउं से काटान निकाल कर तो देखो आपकी कर्म ही आपकी पहचान है वरना एक नाम के तो हजारों इंसान है जिसने साथ दिया उसका साथ दो जिसने त्याग दिया उसे आप भी त्याग दो उस इनसान के रोगों की कोई दवा नहीं है जो दूसरों की तरक्की देखकर जलते हैं पैसा वही है जो पास में है ताकत वही है जो हाथ में है और अपना वही है जो आपके साथ में है हमें किसने रोका है? उनके साथ रहो जिनकी तबियत खराब हो, लेकिन उनके साथ कभी मत रहो जिनकी नियत खराब हो, जिनसे उम्मीद हो, अगर वही दिल दुखा दे तो पूरी दुनिया से भरोसा उठ जाता है, अगर कोई आप से कुछ मांगे तो दे दिया करो, और धन्य करो उस उपर वाले का, जिसने आपको देने वालों में रखा है, मांगने वालों में नहीं, लोग आपके बारे में क्या सोचेंगे? ये भी अगर आप सोचेंगे, तो फिर लोग क्या सोचेंगे?